जी हाँ मित्रों, तो Devara versus UPSC aspirant a parody roast video. इस गांव के सारे लोग Smuggling करते हैं। यहाँ पर MNREGA, PM Mudra loan, national rural livelihood mission, PM apprentice, कोई योजना नहीं चलती, बस ये लोग Smuggling करते हैं। हाँ, तो इस गांव के सारे नौजवान Red Sea में Smuggling करते हैं जो आंध्र के बाजू में है। देखिए, अगर ज्योग्राफी में किसी टीचर ने आपको पढ़ाया कि ये जो Red Sea है Middle East में आया है तो गलत सिखाया है, क्योंकि ये आंध्र के बाजू में है, ऐसा प्रकाश राज ये मूवी में हमको बताते हैं। खैर, इस गांव में एक दिन Delhi coaching घराने के एक प्रखर UPSC गुरुजी आते हैं अपनी पूरी PR team के साथ कि मैं जो भी बोलूँ उसका वायरल वीडियो रील बन जाना चाहिए। और वो गांव में एक सेमिनार करते हैं। सेमिनार में गुरुजी राजा रानी, कट्टा तमंचा, तजुर्बा टशन, पढ़ाई लिखाई के अलावा सारी बातें करते हैं और Motivation का अफीम पिलाते हैं कि तुम सब लोग UPSC की तैयारी करो। वो ये भी बताते हैं कि देखो, UPSC सीधा आपके घर पे ऑडी कार भेज देगी अगर आप Political science optional लेते हैं, जिसमें 300% सक्सेस रेट है। जी हाँ मित्रों, अगर UPSC में 1000 वैकेंसी है <laughs> और Political science के 4000 लोग परीक्षा देते हैं तो सारे सिलेक्ट हो जाते हैं, इसलिए परसेंटेज सक्सेस है 300%। अब ये Motivation का अफीम पी के सैफ अली और बाकी गांव के UPSC बाबू सोने वो कहते बस अब तो हमें दिल्ली और नोएडा में ही जाना है। तभी देवरा वहां पर आ जाता है और वो उनको रोकता है कि भाई रील देख के करियर डिसीजन कैसे ले सकते हैं और स्टैटिस्टिकल जगलिंग से optional subject कैसे हो सकता है। फिर वो देवरा उनको देवरा उनको पैसों का भी हिसाब बताता है कि दिल्ली में रहने का रेंट 15,000 और 12 महीने तो मतलब 1,80,000, खाने का और 6,000 गिने तो 12 महीने का 72,000, और लाइब्रेरी, क्योंकि coaching में सिर्फ पढ़ाई होती है, लाइब्रेरी का अलग से आपको रीडिंग रूम में जाके पढ़ना है, क्योंकि जो रूम आपने लिया है रेंट पे वो तो माचिस की डिब्बी जितना होता है, उसमें 2-3 लोग रहते हैं तो पढ़ाई उधर नहीं हो पाती, तो अलग से लाइब्रेरी या रीडिंग रूम में जाना पड़ता है। हाँ, तो उसके 5,000, तो 12 महीने का 60,000 वो हो गया, और ऊपर से coaching की खुद की फ़ी 2 लाख रुपए प्लस जीएसटी, तो 1 लाख पे 18% पे अगर, तो उस हिसाब से 2,36,000 का आप coaching फ़ी दो, यानी कुल मिलाकर रेंट, फूड, लाइब्रेरी और coaching मिलाकर 5.5 लाख का तो खर्चा है। तो देवरा इनको कहता है भाई प-, उतने में तो बोट ही खरीद के Smuggling कर लेते गांव में, और दिल्ली में बेसमेंट में पानी से खतरा है, ग्राउंड फ्लोर पे जहरीली हवा से खतरा है, तो क्यों ये दिल्ली नोएडा यात्रा का जोखिम लेना है। तो देवरा दीवार बन के इन सबको रोकता है, उनको फिशरीज, टिम्बर जैसे ऑल्टरनेटिव लाइवलीहुड सोर्सेज एक्सप्लोर करने के लिए बोलता है। हालांकि वो सस्टेनेबल तरीके से करेंगे कि नहीं, या सारी मछली पकड़ के समंदर खाली कर देंगे, सारे पेड़ काट के जंगल खाली कर देंगे, वो इस कहानी में हमें नहीं बताया है। खैर, अब सैफ को यकीन हो जाता है कि जब तक देवरा जिंदा है हम दिल्ली नहीं जा पाएंगे, तो वो छल कपट करके शादी में बुला के उसको देसी दारू पिलाता है और टून कर देता है।
टून हुए देवरा पर सैफ अली के मरीन ज़ॉम्बी अटैक करते हैं, लेकिन वो उसका कुछ उखाड़ नहीं सकते। अब ये सब लड़ाई झगड़े में बिना अटेम्प्ट दिए ही सैफ की एज लिमिट खत्म हो जाती है UPSC के लिए। तो फिर वो नया बीड़ा उठाता है कि चलो मैं तो UPSC नहीं दे पाया, लेकिन गांव के बाबू सोनों को अपनी छत्र छाया में लेके मैं उन्हें ट्रेनिंग दूंगा। और ट्रेनिंग के नाम पे दिन रात वो उनको पढ़ाई लिखाई नहीं करवाता है, बस रील्स कैसे देखे, सुबह उठ के Motivation वीडियो कैसे ढूंढे, रॉयल एंट्री वीडियो खुद से एडिट करके कैसे बनाए, उसका एसईओ टैगिंग कैसे होता है, और गुरुजी का फैन बॉयज़म कैसे करें कि गुरुजी के खिलाफ कोई भी आदमी अगर आवाज़ उठाए तो उसके चैनल पे हेट कमेंट डालें, कॉपीराइट स्ट्राइक लगवाएं, डाउनवोट करें, ये सब कैसे किया जाए। और अपने UPSC प्रीलिम फेलियर के लिए इंग्लिश मीडियम को, इंजीनियर्स को, CSAT को, पूरी दुनिया को कैसे दोषारोपण यानी ब्लेम गेम करें। देखिए, ये बात मैं मानता हूँ कि CSAT के नाम पे 2011 से नाइंसाफ़ी हो रही है नॉन इंग्लिश मीडियम के सभी छात्रों को, किसी भी वो हिंदी, गुजराती, मराठी सबको। लेकिन ये जो हिंदी मीडियम के कोचिंग वाले उसका बीड़ा उठाते हैं, उनको मेरा ये कहना है, तो अब तक आपने अपने कोचिंग का स्तर, अपने नोट्स क्यों अपडेट नहीं किए? अगर 2011 से ही चल रहा है और आप ठीक नहीं कर तो एटलीस्ट अपना तो मटेरियल अपडेट करो। और दूसरा, चैनलों पे कॉपीराइट स्ट्राइक लगाने के लिए वकीलों की फौज है, तो UPSC के खिलाफ वो वकीलों की फौज क्यों नहीं लगाते? एनीवेज कमिंग बैक, अब इस बीच ये सैफ अली बाबू सोना ट्रेनिंग कैंप में एक चेला कहता है कि गुरुजी हमसे UPSC ना हो पाएगा और अभी कोस्ट गार्ड का ये नाविक खलासी का जॉब नोटिफिकेशन आया, हम उसको देते हैं। इसको सुन के सैफ अली काफ़ी नाराज़ हो जाता है कि भाई मैं आपको दिन रात UPSC टॉपर्स के रॉयल एंट्री वीडियो दिखा रहा हूँ और आपको ये नाविक खलासी का जॉब देना है। इसी बीच UPSC की गुरुजी का वापस आगमन होता है, वो प्रकट होते हैं कि दिल्ली में बच्चे कम आ रहे हैं, नोएडा में शिफ्ट होने का विचार है, तो वापस से हमें वायरल रील्स बनानी होगी और आपके कैंप में ये जितने बाबू सोने नल्ले बेरोज़गार बैठे हैं तो उन सबसे मेरा एसईओ, यूट्यूब बॉट आईडी से पॉजिटिव कमेंट कराना, ये सब काम तुम संभालो, that is better than giving UPSC exam. Parallelly ये मूवी देख के मुझे इंग्लिश लिटरेचर का बैकडेल टेस्ट याद आया। ये टेस्ट ऐसा कहता है कि कोई भी कहानी में अगर दो महिलाएं आपस में बात कर रही हैं तो क्या वो पुरुष के अलावा किसी और विषय पे बात कर रही हैं? तो इस टेस्ट पे चाहे देवला हो, कंगवा हो, पुष्पा हो, सारे फिल्में फेल हो जाएंगे, यानी केवल पेट्रियार्की कूट कूट के भरी है। महिलाएं जो भी बात करें, देवरा ये करेगा, कंगवा वो करेगा, वो आएगा, वो जाएगा, यही चलते रहता है। खैर, देवरा के बाद उसका बेटा वरा भी अब बड़ा हो जाता है। तो आगे क्या होगा उसके लिए आपको देवरा पार्ट टू देखना होगा और मिस नहीं हो जाए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Let's crack it.